नमस्कार मेंजनों और आप देख रहें एन भारस समाच्वार लियूस आए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की और सम्विदा कर्मी का वेतन रोकनी पर हाई कोट सक्त प्रमुक सचेब को लगाई फटकार सेलरी देने का दिया आदेश या चुका करता स्वास से विभाग में सम्विदा पर कार रथ था लेकिन पिछले छे महीनों से उनकी सेलरी नहीं दी गए जिसके बाद उसने हाई कोट में या चुका दाखिल कर वेतन की मांग की थी उतर प्रदेश के स्वास से विभाग के एक कर्मिचारी ने पूरे शासन को पानी बिला दिया है इस कर्मिचारी को पिछले छे महीनों से सेलरी नहीं मिलने के बाद उसने शासन की खिलाफ हाई कोट में आचका दाखिल की थी जिस पर सुनबाई करते हुए कोट ने प्रमुक सचेब महिला कल्यान एवं बाल विकास लीना जोहरी को कड़ी फटकार लगाई और 11 नवंबर से पहले उनकी सेलरी जारी करने का आदेश या हाई कोट ने प्रमुक सचेब के हलफ नामे को खारीश करते हुए कहा आप अपने दायत्व का निर्वहन ठीक तरीके से रही कर पा रही है दरसल बस्ती में रहने वाले सुधीर कुमार यादब की स्वास्य विभाग में प्रधान मंत्री मात्रत्व वंदन योजना के अंतरगत सम्विदा पर नियोक्ती की गई थी ततकालीन मुके सचेवने दिनांकार जून 2023 को हब में प्रापधानों पदों की सापेक्ष हूमन लिट्रेसी स्पेसलिस्ट की पदपर समायोजन किया गया 2018 से जून 2023 सक्स्वास्य विभाग द्वारा लगातार मान दे दिया गया लेकिन समायोजन की बाद जूलाई 2023 से मार्च 2024 सको पिस्तथी के आधार पर महिला कल्यान विभाग ने वेतन का भुकतान किया या चुका करता कि सेलरी रोकी अपरेल 2024 से बिना किसी कारण सुधीर यादब की सेलरी रोक दी गई जिससे व्यथित होकर उन्होंने हाई कोर्ट का रुख किया कोर्ट के आदेश पर भी उनका वेतन नहीं दिया गया शासन के और से कोर्ट में हलफ नामा दिया गया जिस पर 26 सितंबर 2024 को फिर सुनवाई हुई और कोर्ट ने इस नाखुसी जताते हुए हलफ नामे को नामंजूर कर दिया कोर्ट ने महिला विकास विभाग को 4 अक्टूवर से पहले वेतन का भुकतान करने का निर्देश दिये और कहा कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो वेतन की रिकाबरी के लिए न्याय के प्रक्रिया अपनाई ज़ाएगी लेकिन फिर भी यह अच्छी का वेतन नहीं मिला कोर्ट ने लगाई विभाग को कड़ी फटकार जिसके बाद 24 अक्टूवर को कोर्ट में फिर से सुनवाई हुई और इस बार जस्टिस जेजे मुनीर ने शासन के रवेये पर कड़ी फटकार लगाई कोर्ट ने प्रमुख सच्छेव को कहा कि आप अपने कर्टब का निर्वहन ठीक से नहीं कर पा रही हैं इसलिए कोई अन्य प्रमुख सच्छेव इस पूरे प्रकरण में हलफ नामा लेकर अगली तारीख पर आये और सरकार का पक्ष रखे जिस पर प्रमुख सच्छेव लीना जोहरी ने हलफ नामा देकर कहा कि याची की नियुक्ती अस्थाई थी और 31 मार्च 2019 के बाद नियुक्ती बढ़ाई नहीं गई है इसलिए वेतन नहीं दिया जा सकता जिसकी विरोध करते हुए याची ने कहा कि इस सम्बंद में ना उन्हें कोई सूचना दी गई और ना ही सम्बंदित आदेस पारित किया गया याची लगाता सेवा दे रहे हैं जिसकी उपस्तिती को मोखिच किसादिकारी बसी प्रमाडित करके सितंबर महा तक के वेतन भुकतान के लिए शासन को लैटर भी भेच चुके हैं जिसके बाद कोट ने दूसरे प्रमुक सच्छिब से इस मामली में हल अफनामा दाखिल कर जवाब मांगा है कि सरकार बताय कि कर्मचारी के वेतन के भुकतान से सम्मंदित क्या पक्रिया अपनाई जवा रही है अब तक के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ अब तक लिए नमशकार और देखते रहे हैं एन भारास समाचवार निउस